क्या आप जानते हैं एक किलोमेटर चलने में इलेक्टिक ट्रेन कितनी बिजली खाती है इंडियन रेलवे को इलेक्टिक ट्रेन और डीजल इंजन ट्रेनों में से कौन सी महेंगी पढ़ती है चली जानते है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि इलेक्टिक ट्रेन को एक किलोमेटर तक चलाने में 20 यूनिट का खर्चाता है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक अजमेर रेलवे मंडल में चलने वाली इलेक्टिक ट्रेने 20 यूनिट में 1 किलोमेटर का सफर तया करती है बात करें ट्रेन के बिजली के बिल्की तो रेलवे परती यूनिट बिजली के 6.50 रुपे का बुक्तान करता है ऐसे में अगर एक किलोमेटर चलने में 20 यूनिट खर्च होती है तो कुल 130 रुपे का खर्चा आता है वहीं डीजल इंजन से ट्रेन चलाने में 3-4 लिटर तक डीजल खर्च होता है जिसका खर्च 350-400 रुपे तक आता है ऐसे में इलेक्टिक ट्रेन डीजल इंजन के मुकावले काफी सस्ती होती है वीडियो पसंद आई सब्सक्राइब